ओम्हें ने ऐसा मुच्छ लख्ष रखना हैं कि ब्रह्मा बाप समान मुझे भी ने से स्रेश चस्टिती क्योंकि हम देख रहे हैं इस संसार में परिस्विद्या बिगड़ते जानी है और समस्या ने बढ़ती ने जानी है इन बढ़ती भी समस्याओं का सामना करने के लिए अच्छ लगो इस्तिती बनाना पराम अवस्त है अगर हमारी अच्छ रोल्स्तिती नहीं होगी तो परिस्तितियां हमें कटूदिती के थे से सिस्तिती परिस्तिती होती है पद्धा जेसे हमारे स्टिती होती हैं लोग हमारे स्टिती करते हैं जेसे पेश्टी उपस्टिती होती हैं अधान जहां हम जाते हैं हमारा आभा मंदल स्टिती सेवा करता रहता है हमारे स्टिती से वैब्रेशन जाओ और फ्यारती रहते हैं जेसी आवस्था बेसी व्यावस्था अधान जेसी हमारी व्यावस्था होती हैं वैब्रेशन जाओ के द्वारा और प्रकृती के द्वारा व्यावस्था होती रहती हैं तिसले संगर्योगी को साथ जीवन का लक्ष हो चाहे कुछ भी हो मुसे इसी अच्छव अडोल एक रस्थिती बनानाई हैं इससे अच्छव अडोल एक रस्थिती बनाने के लिए पहले बात हैं इस से अज़रब स्थिति बनाने के लिए पहली बात है एकांत में बैठकर हमें आतम हविमाने स्थिति का अभ्यास बहुत रुची से करते रहना चल रहे हैं क्योंकि हम बाबा के पास आये हैं अपने ही केरेक्टर की बिल्डिंग एकिस मंजल की एकिस जन्मों की बनाने के लिए आये हैं इतनी मुझ्जी और सुन्दर बिल्डिंग बनाने आये हैं उसका फॉंडेशन है आतम हविमाने स्थिति पक्ति करना तो फॉंडेशन पर जब हम काम करते हैं अभ्यास करते हैं और इधर उदर थोड़ा सा हमारा भ्यास जाता है तो माया वस में संसे का पॉंग लग देती हैं और जब संसे का पॉंग लगता हैं तो फिर जाती हैं पुरे निच्छे के साथ जबी हैं इसी संदर्ड में वंगत का उधारण पर देते हैं जब अंगत रावन के दर्बार में बेठा तो रावन वस में पैर उठाने के बहुत प्रयास किया लेकिं पैर को वह इला नहीं सका उधाने सका उसका नाम क्या था अंगत अर्थाद अंगत जिसने अंगत को पुला दिया आतम अभिमानी स्थिप में पक्का हुआ उसका पुद मारी आगदार है इसलिए आतम अभिमानी स्थिप का अभियास हमें वीधी पुर्वक करते रहना ज़री है वीधी बड़ी स्थाव है एकान्त में पहले कर उतीर पी नेतर से आतमा को देखना ज़री है देखने के बाद उसमें स्थीर करते रहें और एक एक गुण की बहुत अच्छी तरवर से अनुपती करते रहें आतमा की ज़री जी साथ गुण हैं उन गुणों का एक के बाद एक का बहुत सुन्दर अनुपते रहें तो आतमा का प्रकास आतमा का जो आवा मंदल हैं वो विशाल बनता जाएगा बालो हर मुल्ली में आतमा के अभियास पर जोर देते हैं सो इनकों आतमा समझों आतमा समझों क्यों बाबा आतमा में कूट कूट कर भरा पड़ा हैं उसको हमें खटाना हैं और एकिस जनम तक नैचरल आतमा का भान रहें उसको हमें जोटाना हैं इतना बड़ा भूम वर्थ हमें पुरा करना हैं समय बहुत थोड़ा नमारे पास हैं इसलिए ब्रह्मा बाबा ने शुरू दिन से लेकर अंतिम दिन तक इस अभियास हुन नहीं अच्छा अडोल स्थिति बनाने का गुह राज दुस्ता ये हैं इस स्थिति बनाने के लिए सला स्वान के सिहासन पर पेटे लेना जल्दी हैं हम बहुत रोयल बाबा के बच्चे हैं बाबा ने हमें आते ही स्वान का सिहासन पर बैठने के लिए दिया हैं तो स्वान के सिहासन पर बैठने से इस्वरी नसे के खुशी बहुत संदार अनुपते हमें होती हैं और जब इस्वरी नशाव इस्वरी एकुशी की अनुपते बढ़ती हैं तो मान और फुल की अनुपते हैं और हमें बार नहां की और ले जाने का काम करती हैं अगर स्वान में हम नहीं रेते हैं तो ये गुशाने दुनिया दे प्रवाओं में ही हम लेते हैं इसलिए किते हैं जितना इस्वरी नशे में चूर उतना इस पुरानी दुनिया से दूर हम स्वयल को रौब करते हैं बाबा ब्रह्मा बाबा स्वें से सुमाएं मैं नमबर वन नारायन बने जहां रहा हूं मैं सारे प्रजा का पीता हूं प्रजा पीता हूं इस नारायन नशे में रहने से बाबा बहुत तेजे से अपने संपुरता के निशाने पर पहुंच गए मैं साहिता करता है लेकिन सुमाएं में स्जित रहे ना हुने विधी पुर्वक आना चाहिए किस से विधी पुर्वक सुमाएं में स्जित रहे है बाबा ने हमें बहुत सारे सुमाएं के पॉइंट्स दिये है टाइटन्स दिये है इसे एक या दो टाइटल हमें सेलेक्ट करने है जो मुझे आत्मा को खुशिबी अनुकति राएं या मसीज की सिती इसे एक या दो टाइटल हमें सेलेक्ट करना है अरे के अपने-अपने अलग अलग हो सकते हैं मान लिजे आपने विश्व परिवर तक आत्मा का टैटिल लिया उस पर बहुत गहराई से हमें जिन्दन करना भी विश्व परिवर तक आत्मा के संकल्प केसे होंगे विश्व कल्यान करने के निमिन तब होंगे उसके कोल केसे होंगे अनिक आत्मों को प्रेणा देने वाले होंगे उसके करम केसे होंगे स्रेश को होंगे उसका व्यवार के साहँगा स्रेश का व्यवार का उसकी चलन और जिन्दना के साहँगा उसके पार उन विशेस्टाओं को हमें अपने में दार्ण करना है और उस उमार के टाइटल को अपने जीवन का अभिन्न अंगर अंधो करना है तो दीरे दीरे इश्वरी अंगर से की अमर्ती बढ़ती जाएंगी और दुसरा लाव इसका ये नोताने है जब हम सुमार के सिर्फट से रहते हैं तो आत्मा में वो इश्वरी को मारे वो मस्ती वो नश्वरी समस्कार के रुप में भरता है और वो हमें अर्विश्य में राजा माराजा रानी माहा रानी का पद दिलाने में मदद करता है इसी सवान के सिर्फट से हैं लेकिन सद्युक्त रेता हैं में जब अपने सिहासं पर बैठे हैं तो उनके चेहरे पर वो ही मस्ती वो ही रुखाँ अन्मा हो रानी तो पविश्य की तर्वान के सिहासं पर बैठे रहना हैं जेसे सवान के सिहासं हम छोड देते हैं नीचे उतर जाते हैं तो हमारे स्थितिम हल चल पे होती हैं दौला इमान होती हैं इसलिए अच्छा वडोस्तितिमाने के लिए स्वान के सिहासं पर दिसरिबान इसे स्रेश तज़्दिती आवश्यक है परमात मा के प्रती दिन का सच्चा प्यार बढ़ते देना हम प्यार के सागर के बच्चे हैं सब के साथ प्यार से रहना ये हमारा भरम और खरम है लेकिन सब के साथ प्यार से रहते हैं दिन का सच्चा प्यार के वल एक बाप के साथ ही हो क्योंकि हमारे पास कुछ नहीं है हम सब ही फकीर है बेगा रहे इस श्रेश रुपी मकान में होने किराय से लिया है प्रकुरती से बेगर वाना बेगर गर भी नहीं हमारे पास किराय का लिया है केवाल हमारे पास दिन के सच्चे प्यार के पुझी है बच्ची वो देखे सच्चे प्यार के पुझी हमें बाबा को सौंपना है क्योंकि बाबा प्यार के सौधा रहे है पक्के सौधा रहे है जितना हम बाबा के साथ प्यार करते हैं उतना ही बाबा हमसे प्यार करते हैं चब हम बाबा को अपने दिल रुपी तक पर बिठाते हैं और उस दिल रुपी तक पर तिसना अगर कोई बैंड जाता है तो बाबा उतर जाते हैं बाबा ने कहा हम आपके तिसरे नेतर में बाबा हूँ मैं आपरा बाबा दो लगरे कि तिसरा कोई बैड गया तो तिसरा नेतर काम करना पंद करेगा इसलिए हमें सक्षा प्यार के विए आपके साथ करना है अपना दिर का सच्चा प्यार किसी बेटी वेखों के साथ जो शेयर करते हैं जो अपने दिर खर सच्चा प्यार किसी ब 열टी के साथ शेयर करते हैं वो शेर की तवर इस माया की जिंगल में ताहड नहीं सकते हैं इसलिए मुझे दिल का सच्चा प्यार का सवधा के वले इपाप के साहाद करना है क्योंकि प्यार इसलिए चुपक ये सकती है जो हमारे और बावा के बीज में जो हजारों मिलों के दुरी है आपने सामने मुलाकात के अनुमति कराता है कंपाइन सित्य के अनुमति कराता है इसलिए जब बावा से सच्चा दिल का प्यार बढ़ने लगता है लब भी समय तक बावा के साथ परंधामे हम बैठे रहते हैं और गितना अवा समय तक बावा के साथ बेते हैं उतनी बावा से शक्तिया लेते ही रेते हैं जिससे हमारी स्थिति परेपक्व बंदी जाती है इसलिए केते हैं जहां प्यार वहां बुद्धी की तार सुभई ही जो जाती है जैसा प्यार वेश्य गुद्धी के तार जुटी रहती हैं, हमारे तार गुद्धी के जुटी रहती हैं, यही परमात्म प्यार में इस दुनिया से पार लिए जाता है, उस्ते उच्छ परमधा में बिढ़ा लेता है। जुटी रहती हैं, जुटी रहती हैं, क्योंकि हम देखते हैं, अब 84 जनम में हम बेढ़े हैं, 83 जनम में पार्ट होने बजा जाते हैं। इसलिए अनिक आत्मों के साथ हमारा पॉजिटिव तद्धा नेगेटिव अकाउंट हैं। इसलिए नवचाते हुए कभी किसी विक्ति के साथ, विक्ति के तरफ लगाव जुटा होने की संभावना होती हैं। लेकिन चुपावा की हम हर रोज पाहना ज्याना भी जो अकस्त के लेते हैं। उस पाहना के द्वारा उस हिसाब किताब को हमें पूरा करना है, चदम करना है। साथ साथ एक रस्तिती बनाने के लिए एक से ही सभी रस राप करते नहीं। एक बाबा से ही सर्व सम्वन्दों के अनपती करते नहीं। क्योंकि बाबा सर्व रसों के बंडार हैं। बाबा सर्व प्राप्तियों के बंडार हैं। बाबा सर्व सम्वन्दों के सक्रीव हैं। बाबा हमें ओफर करते हैं। कि मैं 24 गुंटे आपके सेवा के लिए हाजे हूँ तो पावा के साथ एक सेखर भी हमारे उती है तो अनेक पत्मों के कमाई हमारे हुती है तो जास्ते से जास्ते कमाई करने के ये जास्ते से जास्ते समय पावा के संग में रही है लेकिन बिन्दी समझ कर बिन्दी बाब के साथ रहना थोड़े समय के बाद बोर अन्व बता है इसलिए मनुस्ट का इनिच्चर है इसलिए सारे दिन भर में योगा भ्यास के रुच्छी बनी रहे हैं इसलिए बाबा के साथ समय समझ की अन्वती और भी बिनी पुरुट करता है श्यू बाबा के मा बाबा के दान में फरिस्टा सरूप में फरिस्टों की दुन्या में है और मैं आत्मा भी अपने फरिस्टा सरूप में बाबा के साथ हूँ और इस लिपी से बाबा के साथ विबिन सम्मदों की अनुपनी करते रहे और साजन सजनी का सम्मद में अनुप करना है तो वो परंधा मुनों भी पीस पहले से करे मैं निराकारी आथमा सजनी हूँ और बाबा सलोने शिव बाबा मेरे साजन है ऐसा बोड़े प्यार से अनुप करके बाबा से सर्म रस्तों की अनुपनी करें क्योंकि बाबा सुख के सागर है आखरी जो प्राप्ते हमें होती है वह सुख के रुप में होती है और बाबा सुख के सागर ही हम भी मिल जाती है तो आत्माओं से समंदों की अनुपनी करके अलपकाल की सुख की अनुपनी करना ये इच्छा समाप हो जाती है और हम बाबा को ही अपना संसार अनुप करने रखते हैं संसार में रिखे भी ए बाबा को अपना संसार अनुप करते हैं इस अंसार में दोई चीज़े हैं व्यक्ति और वेवाव जो प्राप्तियां व्यक्ति वेवाव से रुती हैं वो प्राप्तियां हमें पावाव से भी करनी हैं क्योंकि देखो दोनों में बहुत अंतर हैं व्यक्ति वेगों के साथ बुद्धी जुड़ जाती है तो शक्तियां हमारी खौर्च होती है और बुद्धी हमारी परमात्मा के साथ जुड़ती है तो हमें शक्तियां मिलती है इतना अंतर है क्योंकि बावार शक्तियों के प्रचंद स्रोत है तो में जब गुद्धी हमारी जो जाती है तो हमें शक्या में ती है और वर्दमान समय है आत्मा रुपी बैटरी को चार्ज करना शक्यों से बरबूर करना इसलिए कोई भी ऐसा लोकिक संबन्द ना हो जिसमें हमारी गुद्धी बाहर बाहर अपरशित होती है जैसे विट्षन को स्विष्टी के गुलोब पर बैठा हुआ दिखाते हैं पांसरे बजा रहे हैं तांप पर टांप लेटे भी हैं बैटे हैं उनका नाम क्या है? मौहान ना मौहन के साथ हमें अगर सत्युद में राज करना है तो मौहन देशारी हमें या प्यारा बनना होगा तब ही हम साथ का रोका राज भी करेंगे तो सत्युद में स्थूर राज करने का सवाख्यत हमें बिलेगा और पांच भी बात हैं अच्छा अगरोस दिदे बनाने के लिए आत्मा की हैं उन विकारों के अंशकों जड़ से खतम करना जुर्णी है वेस्तका भी हाँ तो हमर रोज करते हैं फिर भी हमारे इस संस्कारों में परिवरतन अनगोर नहीं होता है विकारों के जो अंश-वंन्स है बहुत समाप्त नहीं होते हैं कभी-कभी हमें अवेश आता है कभी-कभी udah चिजड़ा पनाता है कभी फिलिक होता है तो आत्माने जो विकारों के आंश पाकी हैं उनको ख़दम करने के लिए शक्ति साली योगा भ्यास करते रहना दो रही है शक्ति साली योगा भ्यास के ही ये काम समझ है इसलिए जब भी हम अमरत वेलिया नमा शाम के समय योगा भ्यास करते हैं उस समय इसी शक्ति शाली योग में अनुमति करें उसके लिए परमधाम भी जब हम बाबा के पास बेखते हैं तो मन की बैटर शक्ति शाली है अर्थान बाबा सरशक्तिवान है तुम्हें आत्मा मास्तर सरशक्तिवान बाबा ग्यान सुरी है तो मैं भी आत्मा मास्तर ग्यान सुरी है इससे पाउर्फुल लोग उस दिए जब हम बेते हैं तो बाबा जो स्पिरिच्छल पाउर हाउस है उससे हम अखास शक्तियां स्वेयर में ग्रेंट करने लगते हैं जिससे ऐसी स्पिरिच्छल योगा भ्यास की अनुमती होती रहती हैं अगर हम साधर रितिस बाबा के पास बैठते हैं तो साधर रंच्तिती की यह अनुमती होती हैं इसलिए परमधा में पावा के पास बैठते समय शक्ति शाली स्थिती भी ही रेखना हैं तभी अम्रुट साधर बाबसिश शक्यों का अमृत हम प्राशन कर सकते हैं तो अच्छल पटो स्थिती अगर आत्मा में विकारों के अंश होंगे तो स्थिती हंचल में आने की संभावना होगी माया सुष्मर के से बाढ़ कर सकती हैं स्थिती को डुला इमांग बना सकती हैं इसलिए हमें तो समात करने का पुश्राथ नहीं जब हमारी इस अच्छल पटो स्थिती ये एक रस्थिती बन जाती हैं तो हमें बहुत बड़ा लाब होता है कौन सा लाब होता हैं? हल्चल के बातावर में वेते भी अनेक आथमाओं की मनसा द्वारा सेवा करने का च्यांस हमें बिनता हैं क्योंकि जेसे जेसे हम आगे बढ़ते जाएंगे हल्चल करने वारी बाते हमारे सामने आएगी और आदमाओं शांती और शक्ती की चाहना रखकर आपके पास आएगी है तो आपके प्रिशेस्टी के बाता हैं अनेक आदमों को शांती शक्ती प्रणावन करने होगी अनेक आदमों की सेवा करने का चाहन साब को मिलेगा और अविनास्ती तमाई करने का गोलर जहाना समय मिलेगा तो एक दुर्ण लक्षे रखें सादना मुझे केसे भी करने हो पड़े लेकिन मुझे ऐसा सादन कौन सा सादन अच्छाव अडोल एक रस्तिती रुपी सादन अपने पास यान रखना है तभी हम ऐसे बेवग की सेवा सफलता पुर्वक कर सकेंगे वी दिखाई दे रहा है तीन चार साद के बाद आप देखना मंसा सेवा का होल बाबा होगा बाबा ने कहा है बाचा कर्मना सेवा करली सुख करली पाद में करना चाहेंगे तो भी नहीं कर सकेंगे क्योंकि माहूल ऐसा होगा पर इसकी ऐसे होगी जो आत्माएं हमारे पास नहीं आ सकेंगे और हम आत्मों के पास नहीं जा सकेंगे उस समय दूर बेटी हमें अनिक आत्माओ की मंसा के द्वारा सेवा करनी होगी और इस सेवा के द्वारा बहुत कमाएं कर सकते हैं इसको हुल सेव स्क्रिक्शल बिजनेश करते हैं वाल वाल स्क्रिक्शल बिजनेश और मंसा के द्वारा कर सकते हैं और स्पिती ही हमारी पस्नल कोपर्टी हैं अगर मैंने अपनी स्थित्य अच्छव डूल एक रस्रेश्ट नहीं नहीं तो इंसान के सकेंगे कि बाबा से मैंने जितना लाव लेना चाहिए उतना नहीं लिया बाबा ने मुझे उफर किया चांस लेकि उस चांस का मैंने उतना लाव नहीं लिया और जिनकी स्रेस्ट स्किती होगी वो बेवर का स्परिचल बिजनेस करते रहेंगे तो हम उनको देखने वाले बनेंगे इस सब बिजनेस करने वाले नहीं बनेंगे के वाज देखने वाले बनेंगे इसलिए हमें ये चांस बावर ने दिया है इस तांस को होने चोडना नहीं है इसलिए इस स्रेश्ट स्थिती मुझेब बना रही है एस साथ ले लक्षब मारा को क्योंकि जैसी हमारे स्थिती स्रेश्ट होती है उची होती है लोगों का दुरस्ट रिकोल भी हमारे प्रतीव निचा दोता है प्रामोंण जीवन में लोगों का दुस्ट रुष्ट रुष्ट होन हमारे प्रतीव निचा भुना ये हमारी मुझे है ये हमारी असलिखती है इसलिए हमें ये चाहन जरूर लेना है और अपनी स्रेश्ट स्थिती को पावरफुल बनाने कर दोत्याँ देना है तो बाबा हमें अब पालना दे रहे हैं उस पालना का अपने को फर्दूर खाना दे खजान उससे फर्दूर खाना लेकिन अलब कि खजान प्राफ करने के लिए एक कंडिशन है जड़ तक खुद में और खुदा में खो जाना नहीं आता हैं तक खजाने प्राफ नहीं होते हैं कितना पुदमी अरखात आत्मामी हम हो जाते हैं अनुवती में डूप जाते हैं उतना ही खुदामी अरखात बावा की यान में लीन हो जाते हैं, समा जाते हैं, डूप जाते हैं और एसी स्क्ति शाली योगा प्यास की अनुवती हम से लिए इसी बहुत सुन्दर और शक्ति साली स्थिति की अनुवती करने जाँ रहे हैं क्योंकि पावा का इसार हैं हमें अनुवों की एफॉरिटी बनना है तो स्रेश कस्तिति का अनुवाव हमें अना है तो चले नम सभी बहुत सुन्दर स्रेश कस्तिति की अनुवती की ओओ आँ श्यान दी